Welcome to the YouTube channel graphically. आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे percentage के बारे में। तो percentage को हम लोग बेसिक से पढ़ेंगे, कोई भी ट्रिक नहीं होगी यहाँ पर। सिंपल सा एक फॉर्म होगा कि किस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे नॉर्मल बेसिस पे। तो शुरू करते हैं percentage को। देखिए percentage होता क्या है। Percentage आप देखते होंगे इस तरह से लिखा जाता है, तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन बाई वन हंड्रेड होती है। जैसे आपको कहीं दे दिया जाए फिर ट्वेंटी फाइव percent, तो ट्वेंटी फाइव percent को अगर आप रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो आप इसको लिख सकते हैं twenty five divided by one hundred या वन बाई फोर। तो आप कह सकते हैं ट्वेंटी फाइव percent जो है आपका ये वन बाई फोर के इक्वल है। तो ये हो गया आपका percentage का कन्वर्जन रेशियो फॉर्म में। या फिर अगर आपको कहीं रेशियो फॉर्म दिया हो उसको percentage के फॉर्म में कन्वर्ट करना हो, जैसे लिखा हो आपको वन बाई टू और वन बाई टू को आपको percentage के फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो जैसा कि आपको पता है कि percentage की जो वैल्यू होती है वो वन हंड्रेड के बराबर होती है। मतलब वन हंड्रेड percent अगर आप लिखते हैं तो उसकी वैल्यू वन के बराबर होगी। तो अगर किसी भी नंबर में वन से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, वन से डिवाइड कर दिया जाए तो कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर हम इसको percentage के फॉर्म में बनाना है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन से मल्टीप्लाई कर देंगे या फिर कह लीजिए वन हंड्रेड percent से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आपका आ जाएगा टू फाइव से जाएगा फाइव फिफ्टी percent. तो ये हो गया आपका रेशियो का कन्वर्जन percentage के फॉर्म में। अब इसके बाद कुछ इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं सिंपल से कि किस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि थ्री हंड्रेड का आपको ट्वेंटी percent फाइंड आउट करना है, तो वो क्या होगा, ट्वेंटी percent ऑफ थ्री हंड्रेड, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपका थ्री हंड्रेड इंटू में ट्वेंटी percent, ठीक, क्योंकि ऑफ का जो मीनिंग होता है वो यही होता है कि आपको मल्टीपल उसका निकालना है। तो यहाँ पर आप इसको क्या कर सकते हैं, percentage को आप कन्वर्ट कर लीजिए जो कि वन बाई हंड्रेड होता है, इसकी वैल्यू के according three hundred into twenty by one hundred, ये आपका यहाँ से यहाँ कैंसिल आउट हो गया, ये आ गया सिक्सटी। तो थ्री हंड्रेड का जो ट्वेंटी percent होगा वो आपका होगा सिक्सटी। और एक हम का सिंपल एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे कि हमने मान लीजिए कोई एग्ज़ाम दिया, एग्ज़ाम में हमारे सेवेंटी एट नंबर्स आए आउट ऑफ वन हंड्रेड, तो हम बताते हैं हमारा percent कितना था। उसको निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा ऑब्टेन्ड मार्क था सेवेंटी एट और जो इसका फुल मार्क था वो था वन हंड्रेड, तो आप इसको देख सकते हैं वन हंड्रेड है, वन अपान वन हंड्रेड को हम लोग percent लिख सकते हैं, तो ये हो गया आपका सेवेंटी एट percent, ठीक। या फिर कहीं कुछ इस तरह से दिया होता, कोई एग्ज़ाम होता उसमें नौ सौ छियासी जो आपके होते ये पूरे नंबर होते, मतलब जो कि जिसमें से आपने कुछ पाँच सौ चौरासी नंबर पाए, तो आप इसका अगर percentage निकालना चाहें तो क्या होगा, five eighty four divide by nine eighty six into one hundred और यहाँ पर हो गया आपका percent. तो आज जब इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो आपका percentage आ जाएगा कि आपने क्या percent ऑब्टेन्ड किया इसमें, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, इसमें लिखा है कि sixty percent is what percentage of two forty, sorry sixty K G is what percentage of two forty K G, मतलब साठ किलो जो है आपका दो सौ चालीस का कितना प्रतिशत है। तो यहाँ पर आपने लिखना है सिक्सटी और कितने में है टू फोर्टी, मतलब सिक्सटी जो है आपका वो टू फोर्टी का कितना percent है। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से लिख देना है। और उसके बाद हमें इसका percentage फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पर percentage लिख दिया और यहाँ पर वन हंड्रेड लिख दिया। अब इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो हमें percentage में वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। तो यहाँ से आप देख रहे हैं एक ज़ीरो से आपका कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर आपका बचा सिक्स से ट्वेंटी फोर कैंसिल हो जाएगा, फोर आ गया, मतलब one hundred divided by four, या फिर आप इसको कह सकते हैं ट्वेंटी फाइव percent. तो ये हो गया आपका कि ट्वेंटी फाइव percent है सिक्सटी के जी टू फोर्टी के जी का। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं आप क्वेश्चंस पे, जिस जिस तरह के हमें क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ये देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरह से है कि ten percent of A is equals to twelve percent of B, मतलब दस प्रतिशत जो ए का है वो बी के बारह प्रतिशत के बराबर है। तो इसको सिंपली लिख लेते हैं जिस तरह से बोला गया है, ten percent of A equals to twelve percent of B. तो हमसे पूछा गया है कि fifteen percent of A is what percentage of B, fifteen percentage of A की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पर आप देखिए कि ए है, percentage से percentage आप कैंसिल आउट कर सकते हैं, बचा ट्वेल्व बाई टेन बी। और हमें पूछा गया पंद्रह percent ऑफ ए क्या होगा, तो फिफ्टीन percent ऑफ ए दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, फिफ्टीन percent इंटू में ट्वेल्व बाई टेन। अब हमें percentage ही फाइंड आउट करना है तो percentage को हम लोग कोई सब्सटीट्यूट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हो गया आपका सिक्स आ गया और ये फाइव आ गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और एटीन percent. तो जो आपका फिफ्टीन percent ऑफ ए है वो है एटीन percent ऑफ बी। अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि monthly income of a person is eight thousand, if it is increased twenty percent, और तो हमें इसकी फाइनल इनकम बतानी है। मतलब एक आदमी है उसकी जो इनकम है वो आठ हज़ार है, आठ हज़ार में अगर ट्वेंटी percent का इंक्रीमेंट हो जाता है, ये इनकम है आपकी, और इनकम में अगर ट्वेंटी percent का आपके इंक्रीमेंट हो जाता है तो फाइनल जो इनकम होगी वो क्या होगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एट थाउजेंड थी पहली आपकी इनकम, फिर उसके बाद ये इसका ट्वेंटी percent बढ़ गया, ट्वेंटी percent ऑफ आई। तो इसको डायरेक्टली आप इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं, आई कॉमन ले लीजिए आप, वन प्लस ट्वेंटी percent. तो यही हमें हर क्वेश्चन में करना होगा। पहले हम क्या करेंगे, जो आपका percentage है इसको रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे तो आसानी होगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ट्वेंटी percent जो होता है आपका, ये हो जाता है आपके वन बाई फाइव के बराबर। कैसे हो गया, ट्वेंटी बाई वन हंड्रेड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव ज़ा वन हंड्रेड, तो ये आ गया वन बाई फाइव। अब one plus one by five करेंगे, इसकी वैल्यू आ जाएगी सिक्स बाई फाइव आई, और इनकम की वैल्यू आपको दी गई है, ये हो जाएगी एट थाउजेंड इंटू में सिक्स बाई फाइव।
तो आप इस तरह से इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, या फिर इसको टू से अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए दोनों तरफ तो ये देखिए टेन बन जाएगा, टेन से वन ज़ीरो कैंसिल आउट, और ये हो जाएगा आपका सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, तो यहाँ आ जाएगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, ये हो जाएगी इसकी फाइनल इनकम। ठीक, अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, price of a computer is twenty thousand और जब इसके प्राइस में रिडक्शन हो जाता है ट्वेंटी फाइव percent तो फाइनल प्राइस बताना है। तो पहला प्राइस जो आपका था वो है ट्वेंटी थाउजेंड और जब इसमें ट्वेंटी फाइव percent का जो आपकी रिडक्शन हो जाता है, मतलब कम कमी आ जाती है, तो वो क्या होगा। जैसा कि हम देख रहे हैं जो percentage आपका होता है, जैसे मान लीजिए पहले कुछ प्राइस रहा हो, अब प्राइस में जो है घटी, अब प्राइस में कमी आ गई कितने की, ट्वेंटी फाइव percent की, तो यहाँ पर हमें लिख लेना है one minus twenty five percent और यहाँ पर आपका पी है, और ट्वेंटी फाइव percent की वैल्यू जो आपकी होती है वो होती है ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, मतलब वन बाई फोर। तो यहाँ पर आपको इस तरह से लिख लेना है three by four of P. तो यहाँ पर आपको इनकम दी गई है, प्राइस दिया गया है आपको, तो थ्री बाई फोर इंटू में ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये हो गया आपका फाइव थाउजेंड और ये फिफ्टीन थाउजेंड, तो आपका आंसर आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड, जो कि फाइनल प्राइस होगा डिक्रीमेंट के बाद। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। यहाँ पर हमें देखिए दो लोगों की इनकम दी गई है। यहाँ पर लिखा गया है कि जो रवि की इनकम है आपकी वो ट्वेंटी percent मोर है, ज़्यादा है राम की इनकम से। तो मान लेते हैं कि जो राम की आय है वो कुछ आर है, ठीक है। अब आर का ट्वेंटी percent से ज़्यादा जो है वो रवि की इनकम है, ये आपके रवि की इनकम जो हो जाएगी, रविज़ इनकम are का ट्वेंटी percent मतलब one plus twenty by one plus twenty percent. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सिक्स बाई फाइव आ जाएगा इसकी वैल्यू, क्योंकि ट्वेंटी percent की वैल्यू वन बाई फाइव, तो ये हो जाएगा सिक्स बाई फाइव। तो जो रवि की इनकम है वो राम की इनकम की सिक्स बाई फाइव है, ठीक। तो यहाँ पर हमें पूछा गया कि जो राम की इनकम है वो रवि की इनकम का कितना है, तो यहाँ पर हम इसको इस तरफ ले जाएंगे, सिक्स बाई फाइव यहाँ पर जाएगा, तो आपका हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, ये हो जाएगी आपके राम की इनकम रवि की इनकम की रिस्पेक्ट में। तो अब हमें इसे percentage के फॉर्म में बदलना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये फाइव है और ये सिक्स है, तो यहाँ पर हमें वन माइनस कर दिया जाएगा, तो ये देखिए कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू जो आएगी आपकी ये आ जाएगी वन बाई सिक्स percent की जो है कमी आ गई, मतलब वन बाई सिक्स, आप हंड्रेड लिख दीजिए, हंड्रेड percent, तो ये हो गया फिफ्टी बाई थ्री percent.
इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं ट्वेल्व ट्वेंटी थ्री percent. तो ये आ जाएगी आपके राम की इनकम। ये किस तरह से हो जाता है देखिए, जैसे यहाँ पर आपने लिखा है वन प्लस ट्वेंटी percent, ये आपकी जो थी रवि की इनकम थी, राम की इनकम का इतना हो गया। अब इसके बाद सिक्स बाई फाइव को हमने यहाँ पर ले गए, ये हो गया फाइव बाई सिक्स। अब फाइव बाई सिक्स को हमें बताना है कि ये कितना percent अधिक है या कम है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फाइव है, मतलब सिक्स से कम हो रहा है। कितना कम हो रहा है, वन कम हो रहा है। तो जब भी हमें कोई फ्रैक्शन होता है उसको इस फॉर्म में लिखना होता है कि वो बढ़ या घट कितना रहा है। आप इसको एक तरीके से और भी लगा सकते हैं, जैसे फाइव बाई सिक्स है, आप इसको डायरेक्ट अगर percentage के फॉर्म में कन्वर्ट करें, five by six into one hundred, तो आप देख रहे हैं कि टोटल वैल्यू तो वन हंड्रेड percent थी, वन हंड्रेड percent में से ये कितना कम हो गया ये, तो अब इसकी भी वैल्यू आप शायद कैलकुलेट करें तब भी आपका इसी वैल्यू के बराबर आएगा, तो ये आ जाएगा आपका आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब देखिए आपका क्वेश्चन एक सक्सेसिव क्वेश्चन, सक्सेसिव टाइप का बन रहा है। इसमें क्या है, एक सैलरी दी गई है वर्कर की जो कि पहले पाँच percent इंक्रीज़ होती है, फिर उसके बाद पाँच percent डिक्रीज़ होती है। तो हमें बताना है टोटल क्या चेंज आया, उसकी सैलरी बढ़ी या घटी। अब मान लीजिए सैलरी इसकी जो दी गई है, पहले सैलरी कुछ दी गई है आपकी एक्स है, तो एक्स में क्या हुआ, पहले फाइव percent का आपका इंक्रीमेंट हुआ, फिर फाइव percent का आपका डिक्रीमेंट हुआ। तो पहले जो आपकी सैलरी थी एक्स थी, अब एक्स का जो हो गया आपका वन प्लस फाइव percent हो गया, ठीक है। ये कैसे हुआ, जैसे आपका पहले सैलरी मान लीजिए एक्स थी, अब एक्स में बढ़ोतरी आ गई फाइव percent की, तो आपने यहाँ पे एक्स कॉमन लिया जो हमने पहले करते थे, फिर यहाँ पर हो गई फाइव percent की कमी, तो यहाँ पर इसको इस तरह से लिख देंगे। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे, तो देखिए फाइव percent को आप अगर रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट करें तो ये आ जाता है वन बाई ट्वेंटी। तो यहाँ पर इसको जब one plus one by twenty करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी और प्लस में इंटू में आ जाएगा आपका नाइनटीन बाई में ट्वेंटी, ठीक। अब हमें बताना है ओवरऑल सैलरी में क्या इफ़ेक्ट पड़ा, तो इसको सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा आपका फोर हंड्रेड एक्स और यहाँ पर आ जाएगा आपका, इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन इंटू नाइनटीन को, ये आ जाएगा आपका थ्री नाइन नाइन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं फोर हंड्रेड से जस्ट वन कम हो गया, तो अगर इसको कुछ इस तरह से लिख दें one minus one by four hundred, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सैलरी जो थी पहले एक्स थी, अब एक्स बाई फोर हंड्रेड जो है उसमें से कमी आ गई, ठीक। मतलब जो सैलरी थी अब वो एक्स बाई फोर हंड्रेड उसमें कमी आ गई, मतलब वन बाई फोर हंड्रेड जो था आपका इतनी जो है कमी आ गई। तो इसको अगर percentage के फॉर्म में लिखना लिखना चाहें तो वो क्या किस तरह से लिखेंगे, वन हंड्रेड percent से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका आ गया वन बाई फोर आ गया। अब वन बाई फोर की वैल्यू आप जानते हैं पॉइंट ट्वेंटी फाइव होता है, पॉइंट ट्वेंटी फाइव percent की कमी आ गई। अगर फाइव percent उसकी सैलरी इंक्रीज़ हुई, उसके बाद फाइव percent डिक्रीज़ हुई, तो ओवरऑल उसकी सैलरी में क्या इफेक्ट हुआ, पॉइंट ट्वेंटी percent की, पॉइंट ट्वेंटी फाइव percent की कमी आ गई।
यहाँ पर लेस हो गई। तो यहाँ तक हमने कर लिया percentage पर बेस्ड डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस। इसके बाद इसके नेक्स्ट वीडियो में percentage पे बेस्ड और डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे। तो आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं।